कॉंग्रेस ने एक बड़ा निर्णय लेते हुए आंध प्रदेश और तेलांगना में अपनी एक दशक पुरानी सहयोगी पार्टी AIMIM से नाता तोड़ लिया है कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी ने उन सभी लोग सभा और विधान सभा सीटों पर अपना प्रत्याशी उतारने का फैसला किया है जहां AIMIM चुनाओ लड़ती है तेलांगना प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी के अध्यक्ष एन उत्तम कुमार रेड़ी ने मंगलवार को कहा पार्टी के शिर्ष नेत्रूत्व ने ओल्ड सिटी सहित अन्य सभी जगहों पर AIMIM के खिलाफ प्रत्याशी उतारने का फैसला किया है कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी ने केवल प्रत्याशी उतारने का ही नहीं बल्कि ये अश्वस्त करने को भी कहा है कि AIMIM प्रत्याशी की बुरी तरह हार हो कॉंग्रेस का AIMIM से नाता तोड़ने की वजह पार्टी की इस बात से नाराजगी बताई जा रही है कि AIMIM कई सारे राज्यों में कॉंग्रेस के खिलाफ चुनाव लड़कर अल्प संख्यक और अन्य वर्गों के वोट में सेंद मारी कर रही है इसी बात से राहूल गांधी ने न केवल अपना AIMIM संबंध तोड़ा है बलकि खास तोर पर AIMIM प्रत्याशी को भी हराने की ठानी है NMF News की रिपोर्ट